कि पाकिस्तानी वायुसेना के मेजोरिटी ऑफ F-16 लड़ाकू विमान ग्राउंडेड हो चुके हैं, उड़ने की स्थिति में ही नहीं है। और इसका
ये जो F-16 हैं उनको कोई 40 साल हो गए हैं और वो हल्के हल्के चुरमुराना शुरू हो गए हैं। अच्छा,
इस रिपोर्ट्स के मुताबिक pakistan की एयरफोर्स को बेहद ही जल्द एक बड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि उनकी जो F-16 fighters की फ्लीट है तो वो फाइनेंशियल इश्यूज के कारण ग्राउंडेड हो सकती है। रिपोर्ट
पाकिस्तानियों को परेशानी लाहक होती है क्योंकि ये एयरक्राफ्ट अभी भी pakistan एयरफोर्स में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं।
तो मिराज रीबिल्ड फैक्ट्री है, इसने बोला है कि साहब directorate of logistics of the Pakistan aeronautical complex, इन्होंने बोला है कि साहब F-16 aircraft हैं जो इनके मेन लड़ाकू विमान है pakistan के, एक तो F-16 है जो अब उड़ नहीं पा रहा, और एक जे, जे एफ सेवनटीन थंडर था इनका, जे सेवनटीन थंडर, वो वैसे भी नहीं उड़ पा रहा था, वो चाइनीज माल है तो उसका कुछ नहीं पता, उड़ेगा तो लैंड करेगा नहीं लड़ेगा करेगा, और अगर लैंड करेगा दोबारा उड़ेगा नहीं, नोबडी नोज, वो चाइनीज माल है, चाइनीज खुद उसको ढंग से इस्तेमाल नहीं करते, तो पाकिस्तानियों को बोल दिया लो गरीबों तुम खेलो इससे, एयरफोर्स एयरफोर्स खेलो इससे।
ऐसा प्रतीत हो रहा है कि बालाकोट वाले इंसिडेंट के बाद से पाकिस्तानी एयरफोर्स के जो F-16 हैं तो उनके अच्छे दिन आ ही नहीं रहे। पहले तो pakistan ने अपने so called operation Swift retort में Bharat के मिग 21 से अपने एक F-16 को शॉट करवा लिया था।
ये जो जिहाद विहाद हुआ है ना, ये सेवेंटीज एटीज़ का जो दौर की आप बात करें, मदरसे खोले, तो ये तो अब देखिए आपको दीन और दुनिया की फिक्र नहीं है, उनको बहुत ज़्यादा है। आखिरत के लिए तो वो कहते हैं मदरसों पे मदरसे खोले उन्होंने, तो दीन की खिदमत की है। अच्छा, तो फिर वो देखिए ना, फिर वो कहते हैं कि जलता है
और चाहे इनके पास खाने को हो या ना हो, ये रेगुलरली अमेरिका को हर साल मिलियंस ऑफ डॉलर देते हैं और अपने इन F-16 को हमेशा मेंटेन करके रखते हैं। और पिछले
भाई साहब उन F-16 को अब हो गए 40 साल से ज्यादा, अब वो हल्के हल्के चरमराना शुरू हो गए और वो मांग रहे हैं मेंटेनेंस।
कि डिफेंस मिनिस्टर, अ, उनका क्या नाम है, ख्वाजा आसिफ कह चुके हैं कि दिवालिया हो चुका है। इसहाक डार साहब ने भी मेरा ख्याल है एक दफ़ा कहा था, लेकिन अब वो ये कह रहे हैं कि हुकूमत का सिर्फ एक एजेंडा है, मुल्क को दिवालिया होने से बचाएं।
नमस्कार दोस्तों, Jai hind. pakistan की वायुसेना इन दिनों कंगाली की हालत से गुजर रही है। pakistan के F-16 fighter jet उड़ने की बजाय जमीन पर ग्राउंडेड हो गई हैं। pakistan की सरकार F-16 की मेंटेनेंस पिछले 3 साल से नहीं करा पा रही है, उसके पुर्जे तक नहीं खरीद पा रही है। इससे उसकी सुरक्षा को लेकर बड़ा खतरा पैदा हो गया है। Bharat के खिलाफ युद्ध का सपना देख रहे कंगाल pakistan की आज हालत इतनी खराब हो गई है कि आज वो अपने F-16 की मरम्मत तक नहीं करा पा रहा। पाकिस्तानी वायुसेना के ये F-16 fighter jet financial crisis की वजह से उसको उड़ाना बंद किया जा सकता है। इससे पाकिस्तानी वायुसेना की देश की रक्षा करने की क्षमता को बहुत बुरा असर पड़ा है। अगर pakistan के वायुसेना से ये F-16 jet को निकाल दे तो पाकिस्तानी वायुसेना की ताकत 80% कम हो जाएगी, क्योंकि pakistan के पास F-16 के अलावा इनके पास चाइनीज फाइटर जेट हैं जो बिल्कुल कबाड़ के समान है, जो उड़ते ही नहीं हैं। pakistan के द मिराज बिल्ड फैक्ट्री जो F-16 के मेंटेनेंस का काम देखती है, इसने चेतावनी दी है। उसने कहा है कि 6.9 लाख डॉलर अमेरिका के विदेश सैन्य खरीद के तहत देना है, अगर नहीं देते हैं तो मेंटेनेंस नहीं हो पाएगा।
Pakistan has no money to maintain F-16s। देखिए इतना बड़ा क्लेम कर दिया है मेजर साहब ने। हाँ साहब, ए, की किया तुसी?
उन्होंने ये कहा है कि pakistan के पास पैसा नहीं है अब कि वो F-16 जो कि अमेरिका से लिए थे उनको मेंटेन कर सके, तो नहीं है पैसा, भाई हमें तो पूछना पड़ेगा। लेकिन हम जिनसे पूछना चाहते हैं कि क्या पैसा नहीं है F-16 को मेंटेन करने के लिए, उन्होंने ये कहा है कि फिक्र नॉट, वो कह रहे हैं pakistan पर अगर 130 बिलियन डॉलर्स का डेट है तो क्या हो गया, ऐसी क्या बात है, no need to freak out. Ishaq Dar साहब ने कहा है कि 130 बिलियन डॉलर्स का अगर डेट है, कर्जा है हम पर, तो क्या हो गया, इतना कौन सी कयामत आ गई, कौन सा पहाड़ टूट पड़ा है। उन्होंने कहा हमारी इकोनॉमी की इतनी कैपेबिलिटी है कि यूं हल हो जाएगा, कोई मसला ही नहीं। सर तो तुसी की कह रहे हो, आप कह रहे हैं कि सिर्फ F-16 के लिए पैसा नहीं है मेंटेन करने के लिए। अच्छा, तो वो ये कह रहे हैं कि कोई मसला ही नहीं है। अच्छा, ये जो 130 बिलियन डॉलर कहा है इसहाक डार साहब ने, तो क्या इसके अंदर वो चाइना वाला कर्जा भी शामिल है? मुझे नहीं पता, वो ये कह रहे हैं, मेरा ख्याल है कि वो कुछ और भी थोड़ा सा बढ़ा लें। एटीज़ में जो है इन्होंने पैसा लिया और फिर आपको पता ही है जिहाद विहाद जो चलता रहा pakistan के अंदर, और वो मदरसे खोले। फिर उन्होंने कहा कि ये कहते हैं कि जनाब इंडिया जलता है pakistan से। सर इंडिया pakistan से जलता ही तो है, क्योंकि मदरसे खोले अगर तो किस लिए खोले? दीन की खिदमत के लिए। मेरे साहब आपको समझ नहीं आती, दीन की खिदमत की है उन्होंने। ये जो जिहाद विहाद हुआ है ना, ये सेवेंटीज एटीज़ का जो दौर की आप बात करें, मदरसे खोले, तो ये तो अब देखिए आपको दीन और दुनिया की फिक्र नहीं है, उनको बहुत ज़्यादा है। आखिरत के लिए तो वो कहते हैं मदरसों पे मदरसे खोले उन्होंने, तो दीन की खिदमत की है। अच्छा, तो फिर वो देखिए ना, फिर वो कहते हैं कि जलता है, इससे लग रहा है। फिर उसके बाद वो ये कह रहे हैं जनाब कि जो F-16 हैं उनको कोई 40 साल हो गए हैं और वो हल्के हल्के चुरमुराना शुरू हो गए हैं। अच्छा, वैसे ये जो चुरमुराना है ये जूतों के लिए नहीं इस्तेमाल होता कि जूते जो हैं वो पुराने हो गए हैं तो चुरमुराना शुरू हो गए हैं। वो ये कह रहे हैं जनाब कि F-16 जो हैं वो आ, आ, मतलब कोई पैसे वैसे नहीं है इनके पास। अच्छा, इसके लिए उन्होंने जो कुछ बातें की, जैसे कि उन्होंने फिर ये भी बताया कि जो एम आर एफ है उसने ये कहा है कि कोई काफ़ी एक बड़ी अमाउंट उन्होंने बताई। उन्होंने कहा कि जनाब six hundred and eighty two thousand dollars जो हैं वो देने हैं, तो वो कह रहे हैं कि इतने पैसे देने हैं तो इतने पैसे तो इनके पास है नहीं। अच्छा, एक तरफ इसहाक डार कह रहे हैं कि हमारे पास तो इतना कर्जा है तो कोई मसला ही नहीं। वो कह रहे हैं कि जनाब ये इतना पैसा देना है तो इतना पैसा जो है वो कह रहे हैं कि साढ़े कोल नहीं हैगा। pakistan कह रहा है कहाँ से आएगा पैसा? पर चाइना से लेकर जो है ना, वो कहते हैं ना कि टोपी बदलते हैं, चाइना से लेकर अमेरिका को, अमेरिका से लेकर चाइना को।
मेरे पास तो ये गुर है एक कि जी इस तरह जो है वो किया जा सकता है। इसके अंदर मैं आपको बताती हूँ, अब जो जवाब दिया, जवाब तो नहीं दिया, आ, ये जो हैं हमारे इसहाक डार साहब, उन्होंने ठोक बजा के कौम को ये बताया है कि फिक्र निश्ता। उन्होंने कहा है जनाब हमारी हुकूमत जो है वो इस वक्त ट्रेड की पॉलिसी पर गामजन है। किसके साथ ट्रेड? अच्छा मेरे जहन में आया, मैंने कहा किसके, क्या इंडिया के साथ ट्रेड की बात करें? उन्होंने नहीं करनी, भूल जाओ तुसी, अब वो नहीं करने के। हाँ लेकिन ये है कि अब किसी और के साथ ट्रेड हो रही है, मैं ये भी सोचने लग पड़ी। फिर उन्होंने ये कहा है कि हमारा जो काम है वो यानी हुकूमत का, वो एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना हुकूमत का एजेंडा है। ठीक है, क्या क्या एक्सपोर्ट करते हैं आप, अब आपको मालूम है। फिर उन्होंने कहा कि मुल्क को दिवालिया होने से बचाना वो हमारा एजेंडा है। इनके अपने लोग जो कि डिफेंस मिनिस्टर उनका क्या नाम है, ख्वाजा आसिफ, कह चुके हैं कि दिवालिया हो चुका है। इसहाक डार साहब ने भी मेरा ख्याल एक दफा कहा था, लेकिन अब वो ये कह रहे हैं कि हुकूमत का सिर्फ एक एजेंडा है, मुल्क को दिवालिया होने से बचाएं।
फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स की वजह से F sixteen fighter jet जो है पाकिस्तानी एयरफोर्स के, वो धम्म से नीचे बैठ जाएंगे, क्योंकि fighter jets are very difficult and very expensive to buy and to maintain. आसान नहीं है भाई ये, बिल्कुल ये शेर पालने वाली बात होती है। फाइटर एयरक्राफ्ट पालना मतलब शेर पालना। हज़ारों डॉलर एक फ्लाइट में, जो प्रैक्टिस की फ्लाइट होती है ना, उसमें हज़ारों डॉलर चले जाते हैं एक फ्लाइट में। अब आप समझो इतने एयरफोर्स जेट सॉर्टी कर रहे हैं सवेरे रात को, you can imagine. अब इनका देखो तो मिराज रीबिल्ड फैक्ट्री है, इसने बोला है कि साहब Directorate of Logistics of the Pakistan Aeronautical Complex, इन्होंने बोला है कि साहब F sixteen aircraft हैं जो इनके मेन लड़ाकू विमान है पाकिस्तान के। एक तो F sixteen है जो अब उड़ नहीं पा रहा, और एक जे जे एफ सेवनटीन थंडर था इनका, जे सेवनटीन थंडर, वो वैसे भी नहीं उड़ पा रहा था, वो चाइनीज माल है तो उसका कुछ नहीं पता, उड़ेगा तो लैंड करेगा नहीं लड़ेगा करेगा, और अगर लैंड करेगा दोबारा उड़ेगा नहीं, नोबडी नोज। वो चाइनीज माल है, चाइनीज खुद उसको ढंग से इस्तेमाल नहीं करते, तो पाकिस्तानियों को बोल दिया लो गरीबों तुम खेलो इससे, एयरफोर्स एयरफोर्स खेलो इससे। तो अब इनका हो गया बेड़ा गर्क। ये पेमेंट कितनी मांग रहे हैं? ये पेमेंट मांग रहे हैं इसको करने के लिए कि इनको चाहिए six hundred and eighty two thousand. तो आप ये लगा लो कि सात करोड़, पांच छह करोड़, सात करोड़ पकड़ लो, सात साढ़े सात करोड़ पकड़ लो, और क्या है। अब ये गए थे वो जो ईरान का नया प्रेसिडेंट बना है, बीस पच्चीस लोगों का डेलीगेशन गया फ्लाइट पकड़ के तेहरान, उसकी स्वेरिंग इन सेरेमनी। तुम्हारा क्या लेना देना यार, तुम्हारा क्या लेना देना, मतलब मुझे आज तक ये समझ में नहीं आया। फिर ये कहेंगे कि इंडिया हमसे जलता है और हम लोग बड़ी तरक्की कर रहे हैं और इस्लामी मुल्क हैं, कलमा पढ़ के बने, और वो सब छोड़ो यार। साफ सीधी एक बात बताओ कि हुआ क्या है मैटर तुम लोगों का। तुम कहते हो कि तुम्हारे पास F sixteen को उड़ते रहने के लिए you don't have money, उसका मेंटेनेंस के लिए six hundred and eighty two thousand dollars देना है, जो कि ज्यादा बड़ी रकम नहीं है, सात सवा सात करोड़ पकड़ लो मोटा मोटी। तुम्हारे पास उतने पैसे नहीं है इंडियन रुपीस। पाकिस्तानी होंगे इक्कीस बाईस तेईस करोड़ पाकिस्तानी रुपीस, वो तुम्हारे पास नहीं है। लेकिन तुम्हारे पास पूरा ईरान भेजो। अच्छा, ईरान में कुछ हो जाता है तो ये चले जाते हैं, सऊदी अरब में किसी का कोई पता नहीं कुछ हो गया, कोई प्रिंस का कोई बर्थडे हो गया, ये लोग उनको कॉन्ग्रेचुलेट कर देते हैं।